नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हैं Tech House. अगर आप भी एक कंटेंट क्रिएटर हैं, चाहे यूट्यूब के ऊपर हो, इंस्टाग्राम के ऊपर या किसी भी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो आप जो है fake sponsorship का शिकार हो सकते हैं। Fake sponsorship का शिकार ज़रूरी नहीं कि सिर्फ छोटे कंटेंट क्रिएटर ही होते हैं। Fake sponsorship का शिकार मैंने देखा है कि यूट्यूब के ऊपर बड़े से बड़े जो कंटेंट क्रिएटर हैं वो भी इसके जाल में फंस जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है छोटे लेवल पे जो कंटेंट क्रिएटर होते हैं वो फंस जाते हैं। लाइक हमारे जैसे लोग जिन्होंने जो है रिसेंटली स्टार्ट किया है, रिसेंटली ग्रो करना स्टार्ट किया है, तो ऐसे में जो हैकर्स होते हैं वो डायरेक्टली जो है छोटे जो कंटेंट क्रिएटर होते हैं उनको टारगेट करते हैं। हैकर्स जो है पहले जो है डायरेक्टली लोगों को कॉल करते थे और जो मैसेज वगैरह भेजना और सभी तरह के जुगाड़ लगाते थे, लेकिन आजकल हैकर ने जो है यूट्यूबर्स वगैरह जो टिकटॉक के, इंस्टाग्राम के जो इन्फ्लुएंसर हैं उनको टारगेट करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि यार इन कंटेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर बहुत ज़्यादा लोग पैसा कमाते हैं, तो ऐसे में वो जो है बड़ा हाथ मारने के चक्कर में रहते हैं। रिसेंटली मेरे साथ इस तरह का एक स्कैम हुआ है, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं किस तरह का स्कैम था और किस तरह आप इन तरह के स्कैम से बच सकते हैं। मेरे पास जो है एक ईमेल आता है क्रिप्टो किटी प्रोजेक्ट की तरफ से। ये जो प्लेटफॉर्म है एक्चुअली ये रियल में एक प्लेटफॉर्म है और यहाँ पे जो है उनके कॉइन्स अवेलेबल हैं, एनएफटी वगैरह और कुछ गेम्स वगैरह। तो ऐसे में डायरेक्टली उन लोगों ने मुझे कॉन्टैक्ट किया कि हम क्रिप्टो किटी की तरफ से हैं और हम आपके यूट्यूब चैनल के ऊपर जो है अपना जो प्रोडक्ट है उसकी एडवर्टाइजमेंट करना चाहते हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हम आगे की बात कर सकते हैं। तो मुझे इनिशियल में लगा कि यार ठीक है, मैंने उनकी वेबसाइट पे जाके चेक किया और मुझे कुछ हद तक वो जेन्युइन लगा, क्योंकि अभी तक जो है हम जो है ग्रो करना स्टार्ट किए, हमारे पास ऐसी कोई स्पॉन्सरशिप नहीं आई है, तो हमारे लिए पहचानना कि यार क्या फेक है क्या रियल है काफ़ी मुश्किल हो जाता है। मैंने उनसे जो है वहाँ पे रिवर्ट उनका रिप्लाई किया कि हाँ मैंने आपका प्रोडक्ट जो है देख लिया है और मैं इसमें इंटरेस्टेड हूँ, क्योंकि मुझे भी जो है क्रिप्टो के अंदर जो है थोड़ी समझ है और इस तरह की चीज़ों में मैं भी जो है इंटरेस्टेड हूँ। और उसके बाद जो मुझे ईमेल उनकी तरफ से आता है वो बिल्कुल चौंका देने वाला है। किसी भी कंटेंट क्रिएटर के पास यार अगर इस तरह का ईमेल पहुंचता है जहां पे वो बताते हैं कि यार ये, ये हमारी जो है रिक्वायरमेंट है और हम अपफ्रंट अगर मुझे बोल रहे हैं कि यार हम आपको इतना पैसा देने वाले हैं, मेरे ईमेल में उन्होंने तकरीबन लिखा कि हम आपको अप टू 1100 डॉलर तकरीबन 88 या 90,000 रुपीज़ जो है डायरेक्टली उसके अंदर आते हैं। तो कोई भी एक जो छोटा कंटेंट क्रिएटर है वो सोचेगा कि यार पहली बार में इतनी बड़ी स्पॉन्सरशिप हाथ लगी है तो इस प्रोजेक्ट को छोड़ना नहीं है और इसको करना है। और उसके बाद उन्होंने एक लिंक दे रखा था, उन्होंने कहा कि जब तक आप इस लिंक के ऊपर जाके पूरी प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट नहीं पढ़ लेते हम आगे प्रोसीड नहीं कर सकते। तो मुझे लगा यार ठीक है, आ, उसको जो है वह पढ़ लेते हैं ओपन करके और उसके बाद जो है इनसे दोबारा कांटेक्ट करते हैं। और जैसे ही मैंने वो फाइल ओपन की, उसमें एक पासवर्ड लगा हुआ था, ओपन मैंने किया तो मुझे पता चलता है कि उसका जो एक्सटेंशन है वो है डॉट एस सी आर। और मैंने ये जो फाइल जो मैंने वहाँ से डाउनलोड की थी डायरेक्टली मैंने अपने मैकबुक एयर के अंदर ओपन की और मैकबुक एयर के अंदर वो फाइल जो है ओपन हो ही नहीं सकती थी। तो मेरे जो आइकन बन के आ रहा था वो कोई एक इमेज का बन के आ रहा था, तो मैंने उसको ओपन भी ट्राई किया, लेकिन कोई भी मीडिया प्लेयर चाहे वी एल सी हो कोई और हो वो उसको ओपन नहीं करना चाह रहा था। तो मैंने एक बार सोचा कि यार चलो इसको जो है डायरेक्टली ओपन करने की बजाय, डबल क्लिक करने की बजाय क्यों नहीं एक बार गूगल पर जाके चेक करूँ कि डॉट एस सी आर एक्सटेंशन जो है उसको कैसे ओपन करना है। तब मुझे पता चला कि ये जो वायरस है, जो मालवेयर है, ये डायरेक्टली जो है विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए बनाया जाता है और जैसे इसके ऊपर को क्लिक करता है ये इंस्टॉल हो जाता है और फिर आपका पूरे सिस्टम का कंट्रोल उनके पास चला जाता है। वो चेक कर सकते हैं कि आप क्या-क्या कर रहे हैं, आपके की स्ट्रोक्स देख सकते हैं, आपकी बैंकिंग डिटेल्स वगैरह सब कुछ वो वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। तो जैसे मैंने देखिए डॉट एक्स सी आर जो है टाइप किया तो मुझे पता चल गया कि ये जो है स्क्रीन सेवर करके जो है एक फाइल होती है जो कि विंडोज़ के अंदर ही चलती है और ज़्यादातर जो लोग हैं इस तरह के मालवेयर का शिकार होते हैं। तो मैंने उस फाइल को जो है ओपन नहीं किया और अगर मैं उसको ट्राई भी करता तो मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर वो फाइल चलने वाली थी भी नहीं, क्योंकि मैक ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ज़्यादा ही सिक्योर है कंपेयर टू विंडोज़ के। तो एक मुझे वहाँ पे ये बेनिफिट हो गया और मैं वहाँ पे उस तरह के स्कैम से जो है पूरी तरह बच गया। अब अगर आगे बात करें कि आप इस तरह के स्कैम से कैसे बच सकते हैं अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हैं, तो सबसे पहली चीज़ की यार जब भी आपके पास कोई ईमेल आए तो आप जो भी उसका सेंडर है उसकी पूरी डिटेल को फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए कि जिस प्रोजेक्ट का नाम लिख रखा है क्या उससे रिलेवेंट ईमेल है, क्या उस ईमेल जो सेंडर का ईमेल है क्या वो रिलेवेंट है या डायरेक्टली कुछ बना रखा है कि A B C D at the rate X Y Z करके, वो आपको चेक करना है। दूसरी चीज़ आपको ये चेक करनी है कि कोई भी वो फाइल भेजे तो आप अपने सिस्टम में ओपन ना करके आपके पास कोई ऐसा Mobile या कोई ऐसा Laptop हो जो आप जो है काफ़ी पुराना हो चुका है और आप उसको यूज़ नहीं करते हो, तो आप उसके अंदर आप एक बार ओपन करने की उसको ट्राई कर सकते हैं। क्योंकि मैंने देखा है कुछ बार वो डायरेक्टली एक पीडीएफ भेजते हैं और उनको बोलते हैं कि डायरेक्टली इस पर क्लिक करो, जैसे बंदा डबल क्लिक करता है पीडीएफ फाइल के ऊपर वो इंस्टॉल हो जाता है। तो ऐसे में आप ऐसे सिस्टम के अंदर ओपन करें जो पुराना हो चुका है प्लस जो इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है, तो वहां पे आप पूरी तरह इन तरह के स्कैम से बच सकते हैं। तो आज के वीडियो में यार इस तरह के स्कैम के रिगार्डिंग इतना ही। अगर आपके साथ किसी तरह कोई स्कैम हुआ है तो आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, ताकि हमारे जो और व्यूअर हैं उनको भी पता चल सके कि किस किस तरह के स्कैम नॉर्मली लोगों के साथ होते हैं और वो इन चीज़ों से बच सके। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।